31 जुलाई पार हो चुका है और अभी भी काफ़ी सारे लोगों ने अपना ITR फाइल नहीं किए। तो ये वीडियो उनके लिए है जो अभी तक अपना ITR फाइल नहीं किए। देखिए दोस्तों, यहाँ पे तो आपको लेट फी लगी गया, चाहे वो 1000 हो कि 5000, मगर सरकार ने एक और नया रूल लागू कर दिया है। अगर इस रूल को आप लोग ध्यान से नहीं जानोगे तो फिर नुकसान और भी बड़ा हो सकता है। अभी रूल है क्या? Reduction of time limit for verification of income tax return from within 120 days to 30 days of transmitting the data of ITR. अब देखिए दोस्तों, सिर्फ रिटर्न सबमिट करना ही काफी नहीं होता है, उसको वेरिफिकेशन भी करना पड़ता है। और वेरिफिकेशन के लिए क्या आपका नियम है, आप चाहे तो e-verification कर सकते हैं, आप चाहे तो 120 दिन के अंदर कभी भी आप वेरिफिकेशन कर सकते हैं, या फिर जो ITR V है उसको आप उसको आप सेंड कर सकते हैं साइन करके, मगर इसका मैक्सिमम डेट क्या है, 120 दिन। पर यहाँ पे सरकार क्या बोल रहा है, अब वो 120 दिन को घटा के 30 दिन कर लेंगे। किन के लिए? जो अभी तक रिटर्न फाइल नहीं किए, मतलब जो 31 जुलाई तक रिटर्न फाइल नहीं किए उनके लिए। अब यहाँ पे आप पूछोगे भाई चलो लेट फी तो लग ही रहा है, 1000 के 5000 नहीं करते 30 दिन के अंदर वेरिफिकेशन, जब मर्जी तब करेंगे, मैं एक महीने एक महीने के अंदर नहीं करूंगा, मैं 2 महीने बाद करूंगा। तो यहाँ पे क्या कंसिक्वेंसेस है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। देखिए यहाँ पे सरकार ने दो पार्ट में यहाँ पे बांट दिया है, जो लोग ITR फाइल किए और 30 दिन के अंदर वेरिफिकेशन किए, और जो लोग 30 दिन के बाद वेरिफिकेशन किए। सोचिए, मैं अभी एग्जांपल लेकर बोल रहा हूं, सोचिए आपने थर्ड अगस्त को अपना ITR फाइल किए और विद इन 30 डेज वेरिफिकेशन कर लिए, तो फिर माना जाएगा कि आपने थर्ड अगस्त ही अपना फाइल किए हो, और जो भी आपका अगर कुछ इंटरेस्ट फिंटरेस्ट बनता है तो फिर वो थर्ड अगस्त तक ही कैलकुलेशन होगा। मगर इस केस में आज जैसे आप बोल रहे हो कि भाई नहीं करेंगे, तो आप 30 दिन के बाद वेरिफिकेशन कर रहे हो, तो फिर जिस दिन वेरिफिकेशन करोगे उस दिन आपका रिटर्न फाइलिंग का डेट होगा और उसी दिन तक ही आपका इंटरेस्ट कैलकुलेशन होगा। फॉर एग्जाम्पल, आपने थर्ड अगस्त को फाइल किए और वेरिफिकेशन किया 25 सितंबर को जाके, तो फिर 25 सितंबर आपका रिटर्न फाइलिंग का डेट होगा, ना कि थर्ड अगस्त। तो ये है 30 दिन के अंदर वेरिफिकेशन करने का फायदा। अब दोस्तों यहाँ पे सवाल आएगा, भाई चलो मैं तो e-verification कर लिया, मगर जो लोग e-verification नहीं करते हैं, साइन ITR V साइन करके भेजते हैं, वो क्या करेंगे, उनका डेट कब माना जाएगा? तो देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, the date of dispatch of speed post of duly verified ITR V shall be considered for the purpose of determination of 30 days. For example, आपने ITR फाइल किए थर्ड अगस्त और 20 अगस्त को स्पीड पोस्ट कर रहे हो, तो 20, 20 अगस्त होगा आपका वेरिफिकेशन का डेट। जिस दिन आप स्पीड पोस्टेड आप डिस्पैच कर रहे हो वो दिन को माना जाएगा। अब ये रूल लागू कब से हो रहा है?
This notification will come into effect from 1 8 2022. First अगस्त से ये लागू हो रहा है। अब यहाँ पे सवाल आ सकता है, ये क्या सबके लिए है? जो लोग 31 जुलाई से पहले फाइल किए उनके लिए भी 30 दिन का रूल लागू हो गया है? तो यहाँ पे भी आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या बोल रहे हैं। It is clarified that where the return data is electronically transmitted before the date on which this notification comes into effect, कब आया है? 1/8 को। तो उससे पहले जो भी आपका डेटा सबमिट कर चुके हैं, फाइल कर चुके हैं, the earlier time limit of 120 days would continue to apply in respect of such returns. जो लोग 35 जुलाई के अंदर फाइल कर लिए हैं उनके लिए 120 दिन अभी भी लागू है। जो लोग 1/8 से फाइल करना स्टार्ट करेंगे या स्टार्ट कर दिए हैं उनके लिए 30 दिन के अंदर वेरिफिकेशन करना बहुत जरूरी है, वरना फिर आप जानते हो कि जो कंसिक्वेंसेस क्या है। तो ये था छोटा सा वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, वीडियो इंपॉर्टेंट है, और सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना एकदम मत भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों, फिर मिलते हैं बाद में।